जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज अपन कवर करेंगे 30 DECEMBER के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। और अगर आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो फॉर CDS, NDA, CAPF, कोई भी एग्जाम, आपके लिए ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और आप यहाँ से 100% CURRENT AFFAIRS solve करके ही जाओगे। बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए कि कौन सी कंट्री होस्ट करेगी Asian women's youth handball championship जो कि 2023 में होगा। तो वो होस्ट करने वाला है अपना प्यारा भारत। अगर मैं आपसे world youth women's handball championship की बात करूं तो वो होस्ट करेगा डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एडिशन होने वाला है 10th addition, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि इंडिया 2023 में क्या क्या होस्ट करने वाला है, जो आपके एग्जाम में 100% ये पूछा जाने वाला है, तो इंडिया होस्ट करेगा world table tennis championship. World table tennis championship कौन होस्ट करेगा? इंडिया, ठीक है। ये कहाँ पे होगी? ये होगी गोवा में, ये ध्यान रखना है आपको। और क्या होस्ट करेगा? IBA, ठीक है, boxing, women's world boxing championship कौन होस्ट करेगा? इंडिया। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, ठीक है, ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हो। और क्या क्या है? 2023 का मेंस हॉकी चैंपियनशिप, वो कौन, हॉकी वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा वो, ठीक है, वो होगा इंडिया में, ये भी आपको ध्यान रखना है। और क्या ध्यान रखना है? वुमेन्स ODI world cup 2025 वो भी इंडिया होस्ट करेगा, वर्ल्ड कप वुमेन्स, ठीक है। ICC women's का जो वर्ल्ड कप होगा 2025 में, वो कौन होस्ट करेगा? वो इंडिया होस्ट करेगा। तो ये चार चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और क्या इंडिया होस्ट करेगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन से IIT ने जीता है Wharton QS reimagine education award 2022। तो वो आप बताओ, मद्रास, मुंबई, इंदौर, रुड़की। तो ये जीता है अवार्ड मद्रास ने, IIT Madras ने। अगर मैं बात करूँ आपको IIT Madras से क्या याद आता है? आपको याद आता है सिंधुजा 1, ठीक है, सिंधुजा 1, ठीक है। ये क्या करता है? ये ocean wave energy converter है, ओशियन वेव एनर्जी कन्वर्टर। ये क्वेश्चन आपको कंफर्म एग्जाम में देखने को मिलेगा। अभी IIT Kanpur भी न्यूज़ में था, आपको ये बात पता होगी। IIT Kanpur ने क्या बनाया है? Artificial heart, ठीक है, आर्टिफिशियल हार्ट किसने बनाया है? तो वो आएगा कानपुर से। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें और कुछ नहीं जानना है। तो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं कि फरहान बेरेडिन कौन सी कंट्री से ही खेलते थे और रिसेंटली इनने अनाउंस कर दिया इनका रिटायरमेंट, तो ये खेलते थे साउथ अफ्रीका से। ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट साउथ अफ्रीका के जो कैपिटल्स है ना, ये आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो कौन सी कंट्री है जिसके 3 कैपिटल्स हैं? तो वो है साउथ अफ्रीका। और कौन कौन से? केपटाउन, ठीक है, एक है केपटाउन, एक है प्रिटोरिया, ठीक है, एक है प्रिटोरिया और एक है ब्लॉमफोंटेन, ठीक है, एक है ब्लॉमफोंटेन, ठीक है। ये आपको तीनों कैपिटल याद होना चाहिए, ठीक है, कभी भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा कैपिटल है साउथ अफ्रीका का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो फोर्थ क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि इंडिया ने रिसेंटली साइन किया है economic cooperation and trade agreement ECTA, कौन सी कंट्री के साथ किया है? तो ये किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ। ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये 29 दिसंबर से ये फोर्स में आया है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं ECTA का जिसका फुल फॉर्म है economic cooperation and trade agreement, ये एक फर्स्ट ट्रेड एग्रीमेंट है कि इंडिया का कोई डेवलप कंट्री के साथ मोर देन अ डिकेड। ठीक है, फर्स्ट एग्रीमेंट है ये, फर्स्ट ट्रेड एग्रीमेंट है कोई डेवलप कंट्री के साथ, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता क्या है, ठीक है, पहले चलो ये बता देता हूँ आपको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता क्या है। कोई भी कंट्री, देखो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया अब क्या करेगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेगा, तो जो टैरिफ लगता था ना उसमें क्या होता है, ये टैरिफ कम लगने लगेगा। ठीक है, यही एक मतलब होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का, यही एक फायदा होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का। इंडिया के टोटल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है 12, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है 12 दूसरी कंट्रियों के साथ। अभी रिसेंटली बात चल रही थी बांग्लादेश के साथ भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की, हाँ बांग्लादेश के साथ, हाँ बांग्लादेश के साथ चल रही थी। और अभी रिसेंटली हुआ किसके साथ था, यूएई के साथ भी हुआ था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो फिफ्थ क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन सी कंट्री को इंडिया ने अभी रिसेंटली हैंड ओवर किया है Mangdechhu hydro electric power project. ठीक है, कौन सी कंट्री में है और इंडिया ने अभी रिसेंटली हैंड ओवर किया है, तो ये किया है भूटान को। 720 मेगावाट का ये मांगदेचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जो कि इम्प्लीमेंट किया गया है इंडिया के असिस्टेंस से। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और कहाँ पे किया है, ये किया है भूटान में। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अगर मैं आपसे बात करूँ रिसेंटली कौन सी कंट्री इंडिया ने अभी रिनोवेट कर रही है क्या, Mongla sea port. Mongla sea port कहाँ पे है? मोंगला सी पोर्ट है बांग्लादेश में। इंडिया भारत इसे रिनोवेट कर रहा है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और अपन क्या बात कर सकते हैं, अच्छा भूटान, भूटान की अगर मैं बात करूँ तो ये कितनी कौन कौन से स्टेट्स के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। तो भूटान करता है भाई 4 स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर, 4 स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है। आप इसे ऐसे याद रखना, सांप से, सांप से याद रखना इसको, सांप मतलब ये देखो सिक्किम, ठीक है, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश और बंगाल, वेस्ट बंगाल, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, असम और सिक्किम। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हो सांप के नाम से, है ना। और इसमें मैं आपको क्या बता सकता हूँ, इसमें कितने स्टेट्स हैं? 4 स्टेट्स हैं, ठीक है, जो बॉर्डर शेयर करते हैं भूटान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो धानु यात्रा फेस्टिवल कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? 2 सालों के बाद, after the gap of 2 years. अगर मैं आपसे बात करूँ धानु यात्रा, ये एक annual drama based open theatre performance है जो कि सेलिब्रेट किया जाता है उड़ीसा में। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है। और ये एशिया का भी नहीं, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओपन थिएटर है, ठीक है, लार्जेस्ट ओपन थिएटर है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। Spread over 5 square kilometre, the entire town of Bargarh turns into a stage for the yatra. ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इसके मैंने वीडियोस भी देखे, काफ़ी मतलब एक इनोवेटिव है और बहुत अच्छा लगता है इन्हें देखने में। तो ये कहाँ पे है? उड़ीसा में, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। धानु यात्रा कहाँ पे होती है? होती है उड़ीसा में। इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेवंथ क्वेश्चन है, world class kayaking academy to setup in which state. कहाँ पे ये सेटअप की जा रही है काइकिंग? आपने ये देखा होगा, ये ऐसे लोग करते हैं काइकिंग वगैरह, वाटर स्पोर्ट है ये आपको पता होगा। तो ये की जा रही है उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड तहरी में। तहरी से आपको क्या याद आता है? तहरी से याद आता है आपको तहरी डैम, ठीक है, तहरी डैम आपको याद आता है। ये क्या है? ये है टॉलेस्ट डैम है इंडिया का, ठीक है, टॉलेस्ट डैम है इंडिया का। और ये कौन सी रिवर पे? ये है भागीरथी रिवर पे, भागीरथी रिवर पे। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और अगर मैं बात करूँ उत्तराखंड अभी क्यों न्यूज़ में था, उत्तराखंड अभी न्यूज़ में था कि भाई यहाँ पे गौरव सम्मान अवार्ड मिला था। गौरव सम्मान अवार्ड किसको मिला था? वो मिला था अजीत डोभाल जी को, अजीत डोभाल जी को। और किसको मिला था? विपिन रावत जी को, विपिन रावत जी को। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उत्तराखंड और क्यों न्यूज़ में था? उत्तराखंड का फाउंडेशन डे था 9/11 को, 9 नवंबर, ठीक है। और जो हरिद्वार है ना, हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट को एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट यूनेस्को द्वारा सम्मानित किया गया है हरिद्वार को, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बद्री काऊ, बद्री काऊ भी अभी न्यूज़ में थी। ये कहाँ पे पाई जाती है? ये पाई जाती है उत्तराखंड में। इंडिया का फर्स्ट अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम कहाँ पे आ रहा है? उत्तराखंड में। इंडिया का first earthquake warning system earthquake कहाँ पे आएगा? ये आएगा उत्तराखंड में। और एक और फैक्ट बताता हूँ, मुझे एकदम से याद आया, कि भाई संस्कृत जो है ना ऑफिशियल लैंग्वेज सिर्फ एक स्टेट की है, वो है उत्तराखंड की। ठीक है, उत्तराखंड की ऑफिशियल लैंग्वेज है संस्कृत, ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हो। और ये सिर्फ एक ही स्टेट की है जहाँ पे संस्कृत एक ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो एट्थ क्वेश्चन है, which airport has secured first position in customer satisfaction survey. कौन सा एयरपोर्ट बन चुका है कस्टमर सेटिस्फिकेशन सर्वे में नंबर 1? तो वो है उदयपुर। उदयपुर जिसका एयरपोर्ट का नाम क्या है? महाराणा प्रताप एयरपोर्ट। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और सेकंड पे रहा भोपाल का एयरपोर्ट और लास्ट पे है लेह का एयरपोर्ट, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। इंदौर के एयरपोर्ट का नाम क्या है? देवी अहिल्याबाई एयरपोर्ट, है ना, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उदयपुर, उदयपुर से आपको क्या याद आता है? G20 Sherpa meeting. G20 Sherpa meeting कहाँ पे होगी? वो होगी उदयपुर में हुई, ठीक है, सॉरी। और कौन थे G20 Sherpa? वो थे अमिताभ कांत, अमिताभ कांत जी। और भोपाल, भोपाल से आपको क्या याद आता है? साइंस फेस्टिवल, साइंस फेस्टिवल, ठीक है। 8th India international science festival कहाँ पे होगा? वो होगा भोपाल में, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। इंदौर में क्या होगा? प्रवासी भारतीय दिवस, कितनी बार बता चुका हूँ, ठीक है, अब तो याद हो ही गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नाइन्थ क्वेश्चन है कि इंडिया की सविता श्री जिनने ब्रॉन्ज मेडल जीता है वर्ल्ड रैपिड चैंपियनशिप में, ठीक है, ये कौन से स्पोर्ट्स हैं? ठीक है, वर्ल्ड रैपिड चैंपियनशिप कहाँ पे हुई थी पहले आपको ये पता होना चाहिए, ये हुई थी कजाकिस्तान में, ठीक है, ये हुई थी कजाकिस्तान में। और इनने कौन सा मेडल जीता है? इनने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ये कौन से स्पोर्ट्स हैं? ये हैं चेस से, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इनने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 10th question है, प्रेसिडेंट मुर्मू जी ने इनॉग्रेट किया है project development of Srisailam temple, ये कहाँ पे, कौन से स्टेट में? तो ये है आंध्र प्रदेश में। अगर मैं बात करूँ ये कौन किस मिनिस्ट्री के साथ किया है और कौन सी मिनिस्ट्री इसे फंड करेगी, तो इसे फंड करेगी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हो सकता है। अभी अपन इसके बाद प्रसाद स्कीम के बारे में भी बात करेंगे। तो इसको कहाँ पे श्रीशैलम टेम्पल, वो है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 11th question है कि कौन सी कंट्री ने इनॉग्रेट किया है उसका फर्स्ट मेट्रो रेल प्रोजेक्ट, ठीक है, ये किया है बांग्लादेश ने। बांग्लादेश जो कि अभी न्यूज़ में रहा था, मैंने आपको बताया था कि मोंगला सी पोर्ट, मोंगला सी पोर्ट, ठीक है, कौन रिनोवेट करेगा? इसको रिनोवेट करेगा इंडिया, ठीक है, ये ध्यान रखोगे आप। और मैत्री दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? वो सेलिब्रेट किया जाता है 6 दिसंबर को, ठीक है। और बांग्लादेश कितने स्टेट्स के साथ बाउंड्री शेयर करता है, ये बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो वो मैं बता देता हूँ आपको, 5 स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश। कौन कौन से वो 5 स्टेट? एक है आसाम, ठीक है, मिजोरम, मिजोरम, ठीक है, मेघालय, त्रिपुरा, ठीक है, और फिफ्थ है वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछा भी जाता है कि कितने स्टेट्स के साथ बांग्लादेश बॉर्डर शेयर करता है, तो 5 स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है। और मैत्री दिवस बनाया गया 6 दिसंबर को, और मोंगला पोर्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो 12th question है, which Indian PSU company ranked on top in the report list ADB annual procurement. ठीक है, ये ADB ने अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट निकाली, उसमें इंडिया का एक PSU है जिसका नाम है वेबकॉस, वेबकॉस, ठीक है। ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? ये मिनिस्ट्री के अंदर आती है वाटर एंड रिसोर्सेज, ठीक है, वाटर एंड रिसोर्सेज मिनिस्ट्री के अंदर आती है। और ये एक मिनी रतन कंपनी है, ठीक है, मिनी रतन कंपनी है एक, ठीक है। WAPCOS is a leading technology driven consultancy engineer, ठीक है, ये आप पढ़िएगा, और organisation in the field of water resources, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, है ना। तो क्या नाम है उसका? वेबकॉस, ठीक है। ADB ने किसको किया है? वेबकॉस को रैंक किया है टॉप पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 13 क्वेश्चन है, who has been honoured with the Atal Samman award. Atal Samman award से किसे सम्मानित किया गया है? तो वो आपको मुझे बताना है। मुकेश अंबानी, प्रभु शंकर मिश्रा, नरेंद्र मोदी, CK Murliwala. तो ये सम्मानित किया गया है प्रभु शंकर मिश्रा जी को, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखना है। ये अवार्ड दिया किस फील्ड में जाता है? ये दिया जाता है field of science and research में, ठीक है। ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो 14 क्वेश्चन है, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने फाउंडेशन स्टोन रखी है development of pilgrimage facility at Bhadrachalam group of temples, ठीक है। तो ये कहाँ पे ये टेम्पल्स? ये टेम्पल है तेलंगाना में, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ ये किस स्कीम के अंडर है, ठीक है, ये किस स्कीम के अंडर, तो ये है प्रसाद स्कीम के अंडर, ठीक है। प्रसाद स्कीम, प्रसाद जिसका फुल फॉर्म होता है pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage drive, इस टाइप का ये फुल फॉर्म है। ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। और ये लॉन्च कब हुआ था प्रसाद स्कीम? ये लॉन्च हुआ था 2014 में, ठीक है। और ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है, कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया था? ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा लॉन्च किया गई थी प्रसाद स्कीम, ठीक है। तो और कुछ तो आपको नहीं ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 15 क्वेश्चन है, who has been appointed as the engineer in chief of the Indian army. Indian army ने रिसेंटली अपॉइंट किया है इंजीनियर इन चीफ, तो किसको किया है? लेफ्टिनेंट जनरल अजय कुमार जी, अरविंद वालिया जी, हरपाल सिंह जी, मनोज पांडे जी। तो वो आपको बताना है, वो हैं अरविंद वालिया जी, ठीक है। इनको क्या अपॉइंट किया है? Next engineer in chief of Indian army, ठीक है। तो इसमें और ये किनको सरपास करेंगे? ये सरपास करेंगे हरपाल सिंह जी को, ठीक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते।
तो 16 क्वेश्चन है, इंडिया सेलिब्रेट कर रहा है dash birth anniversary of Shri Guru Gobind Singh ji Maharaj, जिसे हम प्रकाश पर्व के नाम से भी मनाते हैं। तो वो कौन सी बर्थ एनिवर्सरी है? वो है 356th birth anniversary of Guru Gobind Singh ji. आपको अगर जैसा पता होगा, गुरु तेज बहादुर जी जो कि गुरु गोविंद सिंह जी के पिताजी थे, ठीक है, उनका देहांत हो गया था, वो थे 9th Sikh गुरु, ठीक है, 9th Sikh गुरु थे ये। फिर उनके बाद 10th Sikh गुरु किसे मनाया जाता है? वो मनाया जाता है श्री गुरु गोविंद सिंह जी को। महज 9 साल की उम्र में गुरु गोविंद सिंह जी को 10th Sikh गुरु मना दिया जाता है। अगर अपन बात करें कि गुरु गोविंद सिंह जी ने क्या क्या इंट्रोड्यूस किया था, तो आपको जैसे पता होगा कि he introduce the principle of Khalsa Panth, ठीक है, खालसा पंथ की स्थापना की गुरु गोविंद सिंह जी ने। और एक और क्या इंट्रोड्यूस किया, जो कि अभी सिख लोग टर्बन पहनते हैं, अपने हेयर्स को कवर करते हैं, वो भी किन्ने इंट्रोड्यूस किया था? गुरु गोविंद सिंह जी ने। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया एग्जाम में कि ये चीज़ किसने इंट्रोड्यूस की थी। और अगर मैं बात करूं इनने क्या लिखा था, इनने लिखा था जाफरनामा, ठीक है, ये भी एक बार क्वेश्चन आया हुआ है आपके CDS में। जाफरनामा जो कि एक लेटर था, किसके लिए लिखा था? ये लिखा था औरंगजेब को, ठीक है, औरंगजेब को ये लेटर लिखा था जाफरनामा। तो अगर आपसे पूछ ले जाफरनामा किसने लिखा था, तो वो लिखा था गुरु गोविंद सिंह जी ने। और किसको लिखा था? वो लिखा था औरंगजेब को, ठीक है, मुगल एम्पायर औरंगजेब को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्विज ऑफ the day आपके लिए कि Dharmadam become the first complete library constituency in India. तो धर्मादम कौन से स्टेट में है, तो वो आपको बताना है, गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा, केरला, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हो, ठीक है। काफ़ी अच्छा कमेंट किया है और डेफिनेटली आपका इस बार सिलेक्शन होगा ही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो Union Minister for Youth Affairs and Sport Anurag Singh Thakur ji ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है स्पोर्ट्स साइंस सेंटर। तो ये कौन से स्टेट में किया है? त्रिपुरा, असम, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका। तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि इसका सही आंसर क्या है। शबनम ठाकुर ने काफ़ी अच्छा कमेंट किया है कि wanted to say it a long time, first I was preparing for return. काफ़ी अच्छा लगता है, मोटिवेशन फील होता है आपके कमेंट्स को देख के। तो आशा करता हूँ आपको ये सीरीज़ और ये लेक्चर काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो please follow us on Instagram, and for the PDF you can follow us on Desire to Learn Telegram handle. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।